राजस्थान देश का सबसे खूबसूरत और पर्यटन राज्य है। छठी शताब्दी की शुरुआत के आसपास श्री गुर्जर शैली, जिसे राजस्थानी वास्तुकला के रूप में भी जाना जाता है, राजस्थान के पूरे क्षेत्र में विकसित हुई। वास्तुशिल्प डिजाइन की यह राजपूत शैली हिंदू और मुगल भवन शैलियों के संयोजन और स्थापत्य शैली का आधार है। हवा महल एक पारंपरिक राजस्थानी निवास के भीतर बनाया गया है, जो मुगल महलों के रहने की जगह से तुलनीय नहीं है। इस बहुमंजिला दीवार में प्रशासनिक आवास और अदालत कक्ष शामिल हैं। पूरे ब्रिटिश काल में ब्रिटिश डिजाइन ने राजपूतों को व्यापक रूप से प्रभावित किया और ब्रिटिश सौंदर्यशास्त्र ने वास्तुकला को भारी प्रभावित किया। ऐसा ही एक उदाहरण जयपुर के पास रंगबाज कैसल है, जो क्लासिक इंडो-सारासेनिक डिजाइन के भीतर बनाया गया है और अब एक हाई एंड होटल है। बालसमंद वाटर पैलेस, जो 18वीं शताब्दी में जोधपुर के पास बनाया गया था, एक ग्रीष्मकालीन निवास के रूप में संचालित होता है, जिसमें एक बड़ी झील के बगल में एक सुंदर मुगल शैली का लॉन है। राजस्थानी वास्तुकला के जनक राणा कुंभा थे। राजस्थान की वास्तुकला में मुख्य रूप से राजपूत शैली की वास्तुकला शामिल है। यह हिंदू और मुगल संरचनात्मक डिजाइन का मिश्रण था। राजस्थान दुनिया के कुछ शानदार किलों और महलों का भंडार है। शानदार किले, जटिल नक्काशीदार मंदिर और अलंकृत हवेलियां राजस्थान की स्थापत्य विरासत का हिस्सा हैं। राजपूत रचनात्मक निर्माता थे और उनकी प्रमुख स्थापत्य रचनाएं उदयपुर, जैसलमेर, जोधपुर और जयपुर जैसे शहरों में स्थित हैं। राजस्थान के प्रसिद्ध वास्तुशिल्प उदाहरणों में देलवाड़ा जैन मंदिर, Jantar Mantar, lake palace hotel, Chittorgarh किला, सिटी पैलेस और जैसलमेर हवेलियां शामिल हैं। भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान अपने ऐतिहासिक स्मारकों के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थान सिंधु घाटी सभ्यता की एक प्रमुख प्रांतीय राजधानी थी। परंपरागत रूप से राजपूतों, भीलों, जाटों, यादवों, गुर्जरों और अन्य जनजातियों ने राजस्थान राज्य के निर्माण में बहुत बड़ा योगदान दिया। यह पहले राजपूताना के नाम से जाना जाता था और राजपूतों द्वारा शासित एक रियासत थी। आधुनिक राजस्थान में कई राजपूत राज्य, जाट राज्य और एक मुगल साम्राज्य शामिल हैं।
राजस्थान के किले और महल मुस्लिम और जैन वास्तुकला से समृद्ध हैं। जयपुर का महल राजपूत वास्तुकला का अप्रतिम उदाहरण है। आवासीय, प्रशासनिक और दरबारी कार्यों के लिए कक्ष इन बहुमंजिला दीवारों के भीतर समाहित है। जयपुर का जंतर मंतर एक विस्मयकारी स्थापत्य स्मारक है। इसे प्राकृतिक विज्ञान की आवश्यकताओं के आधार पर बनाया गया है और इसके परिणामस्वरूप एक अद्वितीय वास्तुशिल्प चमत्कार दिया गया है। जयपुर के उत्तरी बाहरी इलाके में महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय सहित शाही समाधियाँ हैं। खुली छतरी जैसी समाधियाँ इस वास्तुकला की विशेषता है। जयपुर को गुलाबी शहर भी कहा जाता है। नगर अपने वास्तुशिल्प आश्चर्य के लिए जाना जाता है। राजस्थान की इस राजधानी शहर की वास्तुकला बीते वर्षों और आधुनिक स्थापत्य पैटर्न का एक सुंदर संलयन है। अधिकांश इमारतों को गुलाबी रंग में रंगा गया है। जयपुर की मुख्य स्थापत्य कृतियाँ आमेर किला महल, सिटी पैलेस, जंतर मंतर और हवा महल हैं। महल अद्वितीय जंतर मंतर के साथ मध्य में स्थित है। राजस्थान की राजधानी की स्थापना 1727 में आमेर के महाराजा सवाई जय सिंह द्वितीय ने की थी। जयपुर की संरचना राजपूतों और शाही परिवारों की रुचि से मिलती जुलती है। जयपुर की रूपरेखा तैयार करने से पहले राजा ने वास्तुकला और वास्तुकारों पर कई पुस्तकों का अध्ययन किया। शहर का निर्माण भारतीय वास्तुकला शिल्पा शास्त्र के सिद्धांतों का पालन करते हुए किया गया था। 19वीं सदी में शहर का तेजी से विकास हुआ। जयपुर की स्थापत्य योजना को भारतीय उपमहाद्वीप में सर्वश्रेष्ठ में से एक माना जाता है। वर्तमान शहर का विस्तार इसकी दीवारों के बाहर से हुआ है। मूल योजना दीवारों के भीतर शहर के साथ की गई थी। द्वार सूर्यास्त के समय बंद किए जाते थे और सूर्योदय के समय खोले जाते थे। सवाई जय सिंह द्वारा निर्मित सिटी पैलेस इस्लामिक शैली का है। हवा मंजिला संरचना है। हवा महल में मुख्य सड़क के सामने पत्थर की जालीदार स्क्रीन और खिड़कियाँ हैं, जहाँ से शाही महिलाएँ नगर को देख सकती थी। इमारत की वास्तुकला इस्लामी पारंपरिक प्राकृतिक विज्ञानों से प्रेरित है, लेकिन यह पारंपरिक शैली में नहीं बनाई गई है। यह प्राकृतिक विज्ञान की आवश्यकताओं के आधार पर बनाया गया है और इसके परिणामस्वरूप एक अद्वितीय वास्तुशिल्प चमत्कार दिया गया है। जयपुर की शाही छतरियाँ अठारहवीं सदी की राजपूत वास्तुकला है। ये सफ़ेद संगमरमर की हैं, जिनके गुंबद खंभों पर टिके हुए हैं। उत्तम मंदिरों में गोविंद देव जी मंदिर है, जो जयपुर के सिटी पैलेस परिसर में स्थित है। जयपुर में गलताजी जो एक प्राचीन हिंदू तीर्थ स्थल है, जिसमें मंदिर, मंडप, प्राकृतिक झरने और पवित्र कुंड शामिल हैं। मुख्य मंदिर में गोल छतों के साथ कई मंडप हैं, उत्कृष्ट नक्काशीदार खंभे और चित्रित दीवारें हैं। मंदिर प्राकृतिक झरनों और जलाशयों से घिरा हुआ है, जिन्हें पवित्र माना जाता है। जयपुर शहर में कई खूबसूरत बगीचे हैं, जो वास्तव में आगंतुकों की आँखों के लिए एक सुखद दृश्य हैं। जयपुर के प्रसिद्ध उद्यानों में सिसोदिया रानी का बाग, विद्याधर उद्यान और कनक वृंदावन शामिल हैं। ये उद्यान सकारात्मक रूप से हरे भरे हैं और राजस्थान की बंजर भूमि में सुकून देते हैं। जयपुर की वास्तुकला में स्थापत्य रचनाओं की एक विशाल श्रृंखला शामिल है। विभिन्न प्रकार के संरचनात्मक डिजाइन राजसी मंदिरों, सुंदर उद्यानों और भव्य महलों से लेकर हैं। इतनी समृद्ध स्थापत्य विरासत के साथ जयपुर पर्यटकों की रुचि का एक प्रमुख स्थान है। राजस्थान की वास्तुकला में इस्लामी प्रभाव अजमेर शहर में सबसे प्रमुख है। पुष्कर में हिंदू वास्तुकला को देखा जा सकता है, जहां कई घाट और मंदिर हैं। ब्रिटिश काल के दौरान राजपूत अंग्रेजों के जागीरदार बन गए और वास्तुकला में भी ब्रिटिश प्रभाव लाए। जयपुर में ब्रिटिश वास्तुकारों द्वारा डिजाइन की गई इमारतों को देखना काफी आम है। 19वीं शताब्दी में बना जोधपुर का बालसमंद झील महल यूरोपीय शैली में बना एक ग्रीष्मकालीन महल है, जिसमें मुगल शैली में एक बगीचा है, जो मानव निर्मित झील के सामने है। राजस्थान की वास्तुकला हिंदू, इस्लामी और औपनिवेशिक वास्तुकला की एक विशाल श्रृंखला है। राजस्थान की समृद्ध स्थापत्य विरासत इसे भारत के प्रमुख पर्यटक आकर्षणों में से एक बनाती है। मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के राज में नाथद्वारा वल्लभाचार्य संप्रदाय के कृष्ण भक्तों का महत्वपूर्ण केंद्र बन गया और स्थानीय हवेली वास्तुकला के मंदिर बनाए गए। 19वीं सदी में कई राज दरबारों में यूरोपीय प्रभाव दिखा और उससे स्थानीय वास्तुकला में भी फर्क आया।
भारत में अंग्रेजी राज में बने कला स्कूलों के असर से भी यह हुआ और खासकर जयपुर की रियासत में इसका असर ज्यादा दिखाई दिया। जगत में छोटा लेकिन बड़े पैमाने पर नक्काशीदार हिंदू अंबिका माता मंदिर है, जो 960 से पहले बनाया गया था। यह पिछली प्रतिहार शैली का एक उदाहरण है, जो मारू गुर्जर वास्तुकला में परिवर्तित हो गया है। रणकपुर जैन मंदिर में मंडप की छत को अधिकांश सतहों पर विस्तृत नक्काशी के साथ आंतरिक रूप से कुछ भी अधिक भव्य रूप से सजाया गया है। विशेष रूप से जैन मंदिरों में अक्सर बहुत ही जटिल रोसेट डिजाइन के साथ अंदर पर छोटे छोटे गुंबद उकेरे गए हैं। एक और विशिष्ट विशेषता स्तंभों के बीच उड़ान, मेहराब जैसे तत्व हैं, जो केंद्र में ऊपर क्षैतिज बीम को छूते हैं और विस्तृत रूप से नक्काशीदार हैं। इनका कोई संरचनात्मक कार्य नहीं है और ये विशुद्ध रूप से सजावटी हैं। शैली ने बड़े स्तंभों वाले हॉल विकसित किए, जिनमें से कई किनारों पर खुले थे। जैन मंदिरों में अक्सर एक बंद और दो स्तंभों वाले हॉल मुख्य अक्ष पर मंदिर की ओर जाते थे। आमेर किला राजपूत निर्माण का एक उल्लेखनीय उदाहरण है। इसे दूर से देखा जा सकता है क्योंकि यह जयपुर से 11 किलोमीटर दूर एक खड़ी ढलान पर खड़ा है। इसका मुख्य उद्देश्य शाही महल होना है। यह चार टुकड़ों में विभाजित है, प्रत्येक का अपना निजी प्रांगण है और इसलिए यह हल्के पीले और गुलाबी बलुआ पत्थर और सफ़ेद संगमरमर से बना है। बीकानेर का जूनागढ़ किला यह राजस्थान के सबसे पुराने आश्चर्यजनक किलों में से एक है। महाराजा राय सिंह ने इसका निर्माण एक हजार पाँच सौ नवासी से एक हजार पाँच सौ तिरानवे के बीच करवाया था। बीकानेर शहर इसके चारों ओर विकसित हुआ था और इस किले से शहर की तस्वीर शानदार है। किले के अंदर महल और मंदिर प्रमुख संरचनाएँ हैं, साथ ही लाल बलुआ पत्थर से बने सुंदर आँगन, कियोस्क और बालकनी भी हैं। जोधपुर का मेहरानगढ़ किला शानदार मेहरानगढ़ किला जोधपुर के शहरी परिदृश्य से 120 मीटर ऊपर एक अभेद्य चट्टानी चोटी पर खड़ा है। लगभग 1460 में निर्मित यह भारत के बेहतरीन भव्य किलों में से एक है। यह अभी भी उस जोधपुर राजा के परिवार द्वारा शासित है और इसलिए इतिहास और परंपरा से भरा हुआ है। इसके भीतर कई महल और आँगन हैं और हाथियों के हौदों सहित विभिन्न पालकियों को प्रदर्शित करने वाला एक अद्भुत संग्रहालय भी है। चित्तौड़ का किला राजस्थान के किलों में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा चित्तौड़ का किला।
है। यह दुर्ग वीरता, त्याग, बलिदान, स्वतंत्रता और स्वाभिमान के प्रतीक के रूप में देश भर में विख्यात है। सात प्रवेश द्वारों से निर्मित इस किले का निर्माण चित्रांगद मौर्य ने करवाया था। यह किला गंभीरी और बेड़च नदियों के संगम पर स्थित है। दिल्ली से मालवा और गुजरात जाने वाले मार्ग पर अवस्थित होने के कारण मध्यकाल में इस किले का सामरिक महत्व था। 1303 में इस किले को अलाउद्दीन खिलजी ने तथा 1534 में गुजरात के बहादुर शाह ने अपने अधिकार में ले लिया था। 1567 से 1568 में अकबर ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण करके यहाँ भयंकर नरसंहार करवाया था। चित्तौड़गढ़ में इतिहास प्रसिद्ध साकों में 1303 का पद्मिनी का जौहर और 1534 का कर्णावती का जौहर मुख्य है। इस किले के साथ गोरा बादल, जयमलपत्ता की वीरता तथा पन्नाधाय के त्याग की अमर गाथाएँ जुड़ी हैं। चित्तौड़गढ़ के भीतर राणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्तिस्तंभ अपने शिल्प और स्थापत्य की दृष्टि से अनूठा है। इस किले के भीतर निर्मित महलों और मंदिरों में रानी पद्मिनी का महल, नवलखा भंडार, कुंभश्याम मंदिर, समिद्धेश्वर मंदिर, मीरा मंदिर, कालिका माता मंदिर, श्रृंगार चवरी आदि दर्शनीय हैं। कुंभलगढ़ दुर्ग वर्तमान राजसमंद जिले में अरावली पर्वतमाला की चोटी पर स्थित कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण राणा कुंभा ने करवाया था। इस दुर्ग का शिल्पी मंडन मिश्र था। कुंभलगढ़ संभवतः भारत का ऐसा किला है जिसकी प्राचीर 36 किलोमीटर तक फैली है। दुर्ग रचना की दृष्टि से यह चित्तौड़ दुर्ग से ही नहीं, बल्कि भारत के सभी दुर्गों में विलक्षण और अनुपम है। कुंभलगढ़ के भीतर ऊँचे भाग पर राणा कुंभा ने अपने निवास हेतु कटारगढ़ नामक अंतःदुर्ग का निर्माण करवाया था। इसी कटारगढ़ में राणा उदय सिंह का राज्याभिषेक और महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। कुंभलगढ़ मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी रहा है। किले के भीतर कुंभश्याम मंदिर, कुंभा महल, झाली रानी का महल आदि प्रसिद्ध इमारतें हैं। जयगढ़ मध्ययुगीन भारत की प्रमुख सैनिक इमारतों में से एक जयगढ़ दुर्ग की खास बात यह कि इसमें तोपें ढालने का विशाल कारखाना था, जो शायद ही किसी अन्य भारतीय दुर्ग में रहा है। इस किले में रखी जयबाण तोप को एशिया की सबसे बड़ी तोप माना जाता है। जयगढ़ अपने विशाल पानी के टांकों के लिए भी जाना जाता है। जल संग्रहण की खास तकनीक के।
अंतर्गत जयगढ़ किले के चारों ओर पहाड़ियों पर बनी पक्की नालियों से बरसात का पानी इन टांकों में एकत्र होता रहा है। इस किले का निर्माण एवं विस्तार में विभिन्न कछवाहा शासकों का योगदान रहा है, परंतु इसे वर्तमान स्वरूप सवाई जयसिंह ने प्रदान किया। जयगढ़ को रहस्यमय दुर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें कई गुप्त सुरंगें हैं। इस किले में राजनीतिक बंदी रखे जाते थे। ऐसा माना जाता है कि मानसिंह ने यहाँ सुरक्षा के निमित्त यहाँ अपना खजाना छिपाया था। वर्तमान में जयगढ़ किले में मध्यकालीन शस्त्रास्त्रों का विशाल संग्रहालय है। यहाँ के महल दर्शनीय हैं। जैसलमेर का किला राजस्थान की स्वर्णनगरी कहे जाने वाले जैसलमेर में त्रिकूट पहाड़ी पर पीले पत्थरों से निर्मित इस किले को सोनार का किला भी कहा जाता है। इसका निर्माण बारहवीं सदी में भाटी शासक राव जैसल ने करवाया था। दूर से देखने पर यह किला पहाड़ी पर लंगर डाले एक जहाज का आभास कराता है। दुर्ग के चारों ओर घाघरानुमा परकोटा बना हुआ है, जिसे कमरकोट अथवा पाड़ा कहा जाता है। इसे बनाने में चूने का प्रयोग नहीं किया गया, बल्कि कारीगरों ने बड़े-बड़े पीले पत्थरों को परस्पर जोड़कर खड़ा किया है। निन्यानवे बुर्जों वाला यह किला मरुभूमि का महत्वपूर्ण किला है। किले के भीतर बने प्राचीन एवं भव्य जैन मंदिर पार्श्वनाथ और ऋषभदेव मंदिर अपने शिल्प एवं सौंदर्य के कारण आबू के देलवाड़ा जैन मंदिरों के तुल्य हैं। किले के महलों में रंगमहल, मोती महल, गजविलास और जवाहर विलास प्रमुख हैं। जैसलमेर का किला इस रूप में भी खासा प्रसिद्ध है कि यहाँ पर दुर्लभ और प्राचीन पांडुलिपियों का अमूल्य संग्रह है। जैसलमेर का किला ढाई साके के लिए प्रसिद्ध है। ग्यारहवीं या बारहवीं शताब्दी के पांच किराडू मंदिर जगदीश मंदिर उदयपुर एक हजार छह सौ इक्यावन मारू-गुर्जर शैली के हिंदू मंदिर का एक उदाहरण है। राजस्थान में दुर्ग निर्माण की परंपरा पूर्व मध्यकाल से ही देखने को मिलती है। यहाँ शायद ही कोई जनपद हो जहाँ कोई दुर्ग या गढ़ न हो। इन दुर्गों का अपना इतिहास है। इनके आधिपत्य को लेकर कई लड़ाइयाँ भी लड़ी गई। कई बार स्थानीय स्तर पर तो यदाकदा विदेशी सत्ता द्वारा इन पर अधिकार करने को लेकर दीर्घकाल तक संघर्ष भी चले। युद्ध कला में दक्ष सेना के लिए दुर्ग को जीवन रेखा माना गया है। यहाँ यह बात महत्वपूर्ण है कि।
संपूर्ण देश में राजस्थान वह प्रदेश है जहां पर महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के बाद सर्वाधिक गढ़ और दुर्ग बने हुए हैं। एक गणना के अनुसार राजस्थान में 250 से अधिक दुर्ग व गढ़ हैं। खास बात यह कि सभी किले और गढ़ अपने आप में अद्भुत और विलक्षण हैं। दुर्ग निर्माण में राजस्थान की स्थापत्य कला का उत्कर्ष देखा जा सकता है। मित्रों, आशा है आपको हमारे द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।